कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस YouTube Channel में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए। जय हिंद दोस्तों, Crypto मार्केट के अंदर देखेंगे तो बिटकॉइन के अंदर एक अच्छा खासा हमें मूवमेंट देखने को मिला है। बिटकॉइन का प्राइस कुछ ही टाइम पहले पच्चीस हज़ार डॉलर के ऊपर ट्रेड करता था। आज की तारीख में देखेंगे तो बिटकॉइन का price forty one thousand seven hundred and twenty one dollar, मतलब कि बयालीस हज़ार डॉलर के आसपास बिटकॉइन का प्राइस हिट हो चुका है। अभी चार पाँच दिन पहले की बात करेंगे तो बिटकॉइन साइडवेज था, एक लेवल के ऊपर काफ़ी ट्राई कर रहा था। वो लेवल था thirty eight thousand five hundred dollar के आसपास का लेवल, जो कि इस लेवल के ऊपर बिटकॉइन काफ़ी ट्राई कर रहा था। और हमें ये भी लगता था कि इतनी आसानी से ये ब्रेकआउट नहीं करेगा, इसको ब्रेकआउट करने के लिए अच्छा खासा न्यूज़ चाहिएगा तब जाके ब्रेक करेगा, क्योंकि थर्टी एट थाउजेंड डॉलर वाला लेवल इतना बड़ा क्रिटिकल लेवल था, लेवल ब्रेक होना ही नहीं था, बट यहाँ पर ब्रेक हो गया। अब किसकी वजह से ब्रेक हुआ है वो भी बताऊंगा, और ये भी बताऊंगा कि क्या अब ये लेवल से नीचे आएंगे या कभी भी नहीं आएंगे, उसके बारे में भी थोड़ी बात करूंगा। तो आप लोगों को इतना तो पता होगा कि मार्केट के अंदर फ़िलहाल इतना ज़्यादा तेज़ी, कौन सा ऐसा बात है कि इतना ज़्यादा हमें मार्केट के अंदर बड़े मूवमेंट देखने को मिल रहे हैं, खासकर बिटकॉइन के अंदर। अल्ट कॉइन से भी ज़्यादा बिटकॉइन, मतलब कि अल्ट उतने ज़्यादा नहीं चल रहे हैं, बट बीटीसी काफ़ी अच्छा खासा पंप कर रहा है। तो एक ही न्यूज़ है, वो है स्पॉट बिटकॉइन ईटीएफ। उसमें भी देखेंगे तो एक दिसंबर को एक न्यूज़ आता है, ट्विटर के अंदर फैल जाता है, काफ़ी वेबसाइटों के अंदर फैल जाता है कि अब S S C spot bitcoin ETF को अप्रूव करने के लिए उसने जो विंडो सेट किया है पाँच जनवरी से दस जनवरी, मतलब कि एक डेट हमारे सामने आ गया कि पाँच जनवरी से लेके दस जनवरी के अंदर अंदर एसएससी ने एक विंडो सेट किया है कि वहाँ पे ईटीएफ है वो अप्रूव हो सकते हैं। और कहीं ना कहीं दस तारीख एक ऐसा डेट भी है, एक ऐसा डेडलाइन है कि वहाँ पर एसएससी के पास कुछ अप्रूव करना है या तो रिजेक्ट करना है। ऐसा तारीख है कि वहाँ पे उसको फाइनल डिसीजन लेना होगा। ये तारीख जैसे सामने आती है और ये विंडो सेट होता है तुरंत मार्केट के अंदर। देखिए एक तारीख से ही ब्रेकआउट मिला है, एक दो तीन चार, आप देख रहे हैं आज पाँच तारीख हुआ है, तो धीरे धीरे डेली ऊपर के कैंडल लगना स्टार्ट हुए हैं। अब यहाँ पर देखेंगे एक कुछ ईटीएफ है जो कि फाइलिंग हुए है और यहाँ पर डेट भी हमारे सामने है। तो दस तारीख के दिन यहाँ पर जो ईटीएफ अप्रूव होने की बातें हो रही हैं वो है A R K twenty one share bitcoin ETF. एक बड़ा कंपनी है, इसका ईटीएफ अप्रूव होने की बात हो रही है और यहाँ पे फाइनल डेडलाइन है। तो लोग मेरे हिसाब से पाँच से दस तारीख के अंदर ये डिसीजन आएगा, उसी के ऊपर मार्केट चलने वाला है। तो अभी भी आगे ये पच्चीस दिन का गेम है, क्योंकि जब तक जनवरी नहीं आएगा तब तक मेरे हिसाब से फोमो रह सकता है। और मार्केट में भी अभी मैं कुछ लेवल्स भी दिखाऊंगा, मार्केट इसके अंदर चल सकती है। और इस फोमो के अंदर अगर ईटीएफ अप्रूव भी होता है तो अप्रूव होने के बाद ही मार्केट डगमगा जाएगा। फोमो के साथ अगर अप्रूव हुआ तो मार्केट गिरेगी, सिंपल है। अब कोई लोग बताएंगे सागर भाई आप तो 28 से बोलते आ रहे हैं कि मार्केट गिरेगी, मार्केट गिरेगी, डीसीए करो, धीरे धीरे खरीदो। तो देखो भाइयों, आपने अल्ट कॉइन के अंदर देखा होगा सभी अल्ट कॉइन इतने ज़्यादा पंप नहीं हो रहे और यहाँ पे ये भी गलती नहीं कि हमने अल्ट कॉइन कभी खरीदा ही नहीं। कम से कम 40 से 50 वीडियो पूरे के पूरे बीर मार्केट के अंदर कंटिन्यू अल्ट कॉइन खरीदने के बारे में ही बात आई है। और वहाँ पर भी काफ़ी लोगों ने मुझे नेगेटिव ही बताया कि अब पैसा कौन देगा, तेरा वो तेरा डॉट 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 पैसा देगा, हमारे पास पैसा नहीं है और तू टॉप कॉइन शेयर करता रहता है और Crypto मार्केट स्कैम है, कभी भी बढ़ने वाला नहीं है। ये भी बात है। और अभी मैंने धीरे इसलिए कहा है क्योंकि लोग प्रॉफिट करते ही नहीं है, अब प्रॉफिट बुक नहीं करेंगे, उसने पैसा डाला है, प्रॉफिट में जा रहे, प्रॉफिट बुक करेंगे नहीं तो फ़ायदा क्या, मार्केट तो वहाँ का वहाँ वापस आ सकता है, तो ना प्रॉफिट हुआ ऊपर से लॉस लिया, ऐसा होगा ना। तो एक जो ईटीएफ है कहीं ना कहीं ये 10 तारीख की बात है, 10 जनवरी 2024, ये डेडलाइन है, फाइनल डेडलाइन है और इससे पहले कभी भी न्यूज़ आ सकती है दोस्तों। 5 तारीख से 10 तारीख की बात हुई है, बट इससे पहले कहीं भी कभी भी कोई भी न्यूज़ प्ले हो सकती है, ऐसा नहीं है कि 5 तारीख को ही करना। तो थोड़ा केयरफुल रहना, कभी भी ये न्यूज़ आएगा, ए आर के ट्वेंटी वन शेयर का न्यूज़ आएगा, या तो अप्रूवल आएगा या तो कोई बहाना बना के इसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अब बातें दोनों है, अगर इस फोमो के चक्कर में अप्रूव भी किया जाएगा तो भी मार्केट गिरेगी और रिजेक्ट भी किएगा तो भी मार्केट गिरेगी, क्योंकि फोमो लेवल इसके ऊपर है। ईटीएफ अप्रूव होने से पहले मार्केट इतनी पंप हो चुकी है कि अगर ईटीएफ अप्रूव हो तो इतना ही पंप हो, तो पहले से ही पंप हो गया, आप देख नहीं पा रहे हो, मार्केट पहले से पंप हो गई है, ईटीएफ अप्रूव हुआ भी नहीं है। बड़े लोगों को पता होता है कि ईटीएफ अप्रूव होना या नहीं होना, और जिस दिन अप्रूव होगा उस दिन गिराएंगे, क्योंकि पंप तो ऑलरेडी करा चुके हैं। मार्केट 38,000 डॉलर से 42,000 डॉलर तक पहुंचा दी गई है। ईटीएफ अप्रूव होने की बात हुई, अप्रूव हुआ नहीं है, तो इसका काम तो पहले से बन चुका है। अब उसके बाद जो डेडलाइन आ रहे हैं, iShare, bitcoin trust, bitwise etcetera जितने भी आ रहे हैं वो मार्च महीने के अंदर आ रहे हैं। फाइनल डेडलाइन मार्च महीने के अंदर है। तो ये ईटीएफ है और ईटीएफ काफ़ी ज़्यादा पहला ईटीएफ इंपॉर्टेंट है, जो कि फाइनल तक पहुँचे ही नहीं है। फाइनल तक पहुँचे थे 2022 के अंदर एक ईटीएफ, तब ईटीएफ का इतना ज़्यादा कुछ था नहीं, वहाँ पे एक ही ईटीएफ का फाइनल तक पहुँचे थे, ग्रे स्केल। ग्रे स्केल का ईटीएफ को रिजेक्ट कर दिया था एसएससी ने, उसके बाद केस वेस हो गया और अगेन इस रेस के अंदर ग्रे स्केल अगेन आ गया है। फिलहाल इसका रिजेक्ट हुआ था 2022 के अंदर, छठवें महीने के अंदर और सातवें महीने के अंदर। उसके बाद का ईटीएफ कोई है फाइनल डेडलाइन, तो वो है ए आर के ट्वेंटी वन शेयर। तो ये मान के चलिए फोमो तो रहेगा ही रहेगा।
कॉइन के बारे में अब
आगे और देखेंगे, जो कि मैक्सिमम हम एनालिसिस करते आ रहे हैं। फिलहाल 42,000 डॉलर के आसपास बीटीसी चल रहा है, एग्जैक्ट देखेंगे 41,730 डॉलर के आसपास।
बीटीसी ने पहला लेवल तो ब्रेक कर दिया। हमने देखा कि thirty eight thousand dollar break होना नहीं था, बट कर दिया। क्यों किया बता दिया मैंने कि ये कुछ डेट ऐसा आ गया है अब सामने कि फोमो और ज़्यादा किया जाए। अब यहाँ पे की बातें क्या बन सकती है, तो बीटीसी ने पहला रेजिस्टेंस को ब्रेक किया है धड़ाक से, जैसे थर्टी एट थाउजेंड डॉलर वाला लेवल था उसको ब्रेक किया है। अब इसका नेक्स्ट जो लेवल आ रहा है, नेक्स्ट लेवल की बात करेंगे तो बीटीसी का नेक्स्ट लेवल आ रहा है फोर्टी वन थाउजेंड डॉलर। आप कहेंगे सागर भाई फोर्टी टू तो पहुंच गया और आप बोले फोर्टी वन थाउजेंड डॉलर, ऐसा क्यों? क्योंकि हम एनालिसिस करें वीकली टाइम फ्रेम के अंदर। वीकली कैंडल क्लोजिंग अभी भी देखेंगे तो फोर्टी टू के आसपास हुआ नहीं है, अभी तो कैंडल खुला है, अभी बन रहा है, लास्ट में ऐसा भी हो कि वो नीचे आके क्लोजिंग करे। फोर्टी वन थाउजेंड डॉलर वाला लेवल भी एक क्रिटिकल लेवल है। हम हिस्ट्री के अंदर देखेंगे तो forty two and forty one thousand dollar के आसपास का लेवल एक ऐसा था जब चार्ट नीचे था तो काफ़ी बड़े बड़े रिजेक्शन इसको मिलते थे। 2021 के बुल मार्केट के अंदर पहली बार यहाँ पे फोर्टी वन थाउजेंड डॉलर के आसपास मार्केट हिट हुई, वहाँ से रिजेक्शन मिला तो काफ़ी बड़ा रिजेक्शन था। देखिए रिजेक्शन काफ़ी बड़ा था, एक करेक्शन आया बीच में, क्योंकि मार्केट सीधी ऊपर नहीं जाती, बीच में करेक्शन लेती है। तो करेक्शन की बात करेंगे तो मार्केट आ गई twenty eight thousand seven hundred dollar के आसपास। फिर मार्केट दूसरी ट्राई से ब्रेक हुई और फिर काफ़ी हद तक ऊपर गई। उसके बाद जब मार्केट अगेन आ रही थी नीचे, ऊपर से नीचे आ रही थी, ये टॉप लगने के बाद सिक्सटी फोर थाउजेंड डॉलर के आसपास, वहाँ पे धड़ाम से दो ही कैंडल के अंदर बीटीसी आ गया ट्वेंटी एट थाउजेंड डॉलर। अब सपोर्ट कहाँ पे लिया? अब सपोर्ट दिखेगा इस लेवल के ऊपर लिया, यहाँ पे twenty eight, twenty eight, twenty eight thousand से लेके thirty one thousand, thirty two thousand dollar के आसपास इस लेवल के ऊपर इसको काफ़ी अच्छी खासी सपोर्ट मिली है लॉन्ग टर्म के अंदर, मतलब बड़ी टाइम फ्रेम के अंदर हम एनालिसिस करते जा रहे हैं। अब रेजिस्टेंस की बात की तो हमने यहाँ पे कह दिया कि फोर्टी वन थाउजेंड डॉलर यहाँ से चार्ट रिजेक्ट होकर दूसरी ट्राई में ब्रेक किया है। मार्केट ऊपर से जब नीचे आई, वापस घूमने की कोशिश हुई तो फोर्टी वन थाउजेंड डॉलर के आसपास ही इसको रिजेक्शन मिला। मार्केट अगेन एक बार गिर गई और तीसरी बार जाके ब्रेक किया। ब्रेक करने के बाद रीटेस्ट इसने फोर्टी वन थाउजेंड डॉलर को ही किया है। मार्केट ने नया टॉप मारा, अगेन मार्केट गिरी तो फोर्टी वन थाउजेंड डॉलर के ऊपर आके ही रुकी है। फिर मार्केट ने दूसरी बार जाके इसको तोड़ दिया, तोड़ा अगेन वापस घूमने की कोशिश की तो फोर्टी वन, फोर्टी टू के आसपास यहाँ पर वीक मार सकता है एक दो हज़ार डॉलर जैसे अभी फोर्टी टू तक चला गया, बट मैं रेजिस्टेंस बोल रहा हूँ फोर्टी वन थाउजेंड डॉलर। फिर अगेन दूसरी बार गया, नहीं जा पाया, फोर्टी टू, फोर्टी थ्री के आसपास से मार्केट गिर गई, फिर जाके वो ब्रेक डाउन हो गया। तो आगे भी वही कहानी है कि फोर्टी वन थाउजेंड डॉलर एक रेजिस्टेंस है, जो कि अभी हमें लग तो रहा है कि ब्रेक हो गया है। आप देखिए अभी ये लग रहा है कि ब्रेक हो गया है, बट ब्रेक अभी हम नहीं कह सकते क्योंकि ये पहला कैंडल है। ऐसा भी हो सकता है कि लास्ट में जाके कैंडल नीचे क्लोज कर दे और यहाँ पर रिजेक्शन के चांसेस है। वो रिजेक्शन का मैंने आपको बता दिया है कि चार्ट यहाँ से रिजेक्ट होता है तो हिरा फिरा के घूम के मैंने आपको थर्टी वाला लेवल दिया था, thirty two and thirty three thousand dollar, but maximum possibility रहेगी कि ट्वेंटी एट तक भी ये वीक मारे। थोड़ा टाइम यहाँ पर लगा सकते हैं। यहाँ पे रेजिस्टेंस था, सेम एनालिसिस था जो कि हम टेक्निकली ठीक ठाक काम कर रहे थे न्यूज़ बेस के ऊपर। जैसे हमें लगता था कि वो ब्रेक होगा ही नहीं, Thirty three thirty eight thousand dollar का लेवल ऐसा था कि ब्रेक इतनी आसानी से नहीं होना था, बट न्यूज़ आने से वो ब्रेक हो गया। अब आ रहा है फोर्टी वन, फोर्टी वन से भी रिजेक्शन मिलेगा तो बड़ा रिजेक्शन मिलेगा। जैसे यहाँ पे न्यूज़ के आधार पे ब्रेकआउट हुआ है तो जब घूमेगा वापस तो मेरे हिसाब से चार्ट सस्टेन नहीं करेगा और एक बार के लिए thirty one, thirty two thousand dollar तक मार्केट गिरेगी और वहीं पे आपको अल्ट कॉइन खरीदने का मौका मिलेगा। फिर आगे का एनालिसिस आगे करेंगे, जो कि बड़ा कहानी हमने पहले से बनाया हुआ है, बताया हुआ है, उसके ऊपर भी हम चल सकते, बट अभी इतने से टारगेट देखेगा। इतनी आसानी से लेवल ब्रेक नहीं होगा क्योंकि तीन तीन महीने लग गए थे यहाँ से हमें बाहर निकलने के लिए। जिस टाइम पे बुल रैली चल रहा था, करेक्शन आया था, इसमें तीन महीने निकल गए फोर्टी वन से निकलने के लिए, फिर जाके हम निकले, फिर रिटेस्ट करके अगेन गए, तो फोर्टी वन क्या एक ही कैंडल से निकल जाएंगे? अभी मेरे को कम चांस लगते हैं, क्योंकि फोमो फोमो में एक आध वीक और ऊपर मार दे, ऐसा हो सकता है एक दो हज़ार डॉलर। बट यहाँ पे लोवेस्ट लेवरेज से अगर आप पहले से थर्टी एट से ही आप घुस गए हैं, जैसे कि हम देख रहे थे थर्टी सेवन, थर्टी एट में ट्रेड करते थे पहले, काफ़ी ट्रेड यहाँ पे किए हुए हैं, वहाँ से घुस गए टू एक्स थ्री एक्स से, तो एवरेज कर सकते हैं, आपका ट्रेड यहाँ पर बच सकता है और प्रॉफिट में भी आ सकते हैं। थोड़ा टाइम यहाँ पे लग सकता है। बाकी आपको क्या लगता है कि मार्केट सीधा ऊपर जाएगा? चांस ही नहीं है, क्योंकि मार्केट में और भी हम प्रीवियस कुछ हिस्ट्री देखेंगे, बुल रैली भी चलता है ना, आप बुल रैली भी मानते हैं तो मार्केट जितना बढ़ता है उनमें से तीस परसेंट बीस परसेंट करेक्शन आता है। देखिए ये लाइन इतना बड़ा तो बीस पच्चीस परसेंट करेक्शन आया, ये लाइन इतना बड़ा बीस पच्चीस तीस परसेंट करेक्शन आया, इतना बड़ा करेक्शन आया, फिर जाके बड़ा करेक्शन आया। तो मार्केट सिंपल ऊपर नहीं जाती है, डायरेक्टली देसी लॉजिक के ऊपर भी आप देखेंगे तो भी सिंपल है कि मार्केट इतना बड़ा है तो मार्केट यहाँ कहीं से इतना तो गिरना चाहिए, जो कि थर्टी फाइव थर्टी फोर तो ऐसे भी बन रहा है और वीक मार्क है मिला मिला के थर्टी वन थाउजेंड डॉलर बन जाता है। तो ये था आज का वीडियो, उम्मीद करता हूँ वीडियो अपडेट पसंद आया होगा। और एक डेट का याद रखना, पाँच से दस जनवरी, उससे पहले मार्केट में काफ़ी मतलब फोमो में न्यूज़ भी आ गया तो मार्केट करेक्शन के चांसेस है ज़्यादा। अभी पचास साठ ये सभी लेवल मत देखना, क्योंकि ये दो कैंडल भी नहीं लगने थे और लग गए हैं, नहीं लगने थे, थर्टी एट से ही रिजेक्शन मिलना था, बट ये दो कैंडल लग गए हैं, वे भी थोड़ा सा यहाँ पर ट्रैप वगैरह भी हो सकता है। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ।